नमस्कार दोस्तों, आज हम लोगों का टॉपिक है how to study history. पहले वीडियो में history प्राचीन भारत का जो हम लोग शुरुआत किए थे, history की शुरुआत किए थे, आज हम लोग पढ़ेंगे history पढ़ते कैसे हैं। प्रश्न उठता है कि क्या history के पढ़ने का कोई वैज्ञानिक विधि है जिससे history आसान लगे और इंटरेस्टिंग बन जाए? तो हाँ दोस्तों, इसका बहुत ही वैज्ञानिक तरीका भी है जिसको आप जान लीजिए। इसको जानने के बाद history आपको समझ में भी आने लगेगी और सबसे बड़ी बात है history सब्जेक्ट भी छोटा लगना लगेगा। History को जब आप तथ्यों के आधार पर देखेंगे तो लगती है कि बहुत बड़ी है, लेकिन जब history को आप जोड़ कर इंटर रिलेट करके पढ़ते हैं तो history आपको बहुत ही बड़ी लगती है। तो history पढ़ने का जो वैज्ञानिक तरीका है दोस्तों, वो कुछ इस तरह से है। तो अगर आपको इतिहास पढ़ना हुआ किसी भी कंपटीशन के लिए या अपने ग्रेजुएशन के लिए ही, तो इतिहास को हमेशा आप चार पार्ट में डिवाइड कर कर पढ़िए। पहले पार्ट को आप राजनीति, ठीक है, राजनीति की स्थिति देख लीजिए। दूसरा आपका पार्ट हो गया वहाँ की आर्थिक स्थिति क्या है। तीसरा पार्ट हो गया दोस्तों सामाजिक स्थिति, और चौथा हो गया सांस्कृतिक, सांस्कृतिक स्थिति। देखिए, जो मानव सभ्यता है, जब से मानव जन्म लिया है तब से लेके आज तक उसके पूरे दिनचर्या को, या फिर हम लोग जो जिस समाज में रहते हैं, आप देखेंगे उस समाज को भी हम लोग इन्हीं चार पार्ट में पढ़ के, चार पार्ट में डिवाइड करके स्टडी कर सकते हैं। राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक। चाहे आज का समाज हो, आज के समाज को अच्छे से जानना हो, समझना हो, तो उसकी राजनीतिक स्थिति जान लीजिए, आर्थिक स्थिति जान लीजिए, सामाजिक स्थिति और सांस्कृतिक स्थिति। और या बहुत हम लोगों का प्राचीन इतिहास हो, या किसी राजा के बारे में पढ़ना हो, या किसी कालखंड के बारे में आपको पढ़ना हो, तो यही चारों पॉइंट को ध्यान में रखकर आपको पढ़ना होता है। दोस्तों, ये हर काल में, हर आप देखेंगे कि राजवंश का अपनी एक राजनीतिक स्थिति रही होगी, उसकी अपनी आर्थिक स्थिति, सामाजिक और सांस्कृतिक स्थिति रही होगी। समय तो बदलता रहता है, ये स्थितियाँ भी कुछ न कुछ बदलती भी रहती हैं, कुछ न कुछ निरंतरता भी रहता है, परिवर्तन भी होता है। तो ये निरंतरता और परिवर्तन को ध्यान में रखकर ही पढ़ना। इन्हीं चारों स्थिति में क्या-क्या निरंतरता है, क्या-क्या परिवर्तन हुआ है, आप देखेंगे कि उसी को ध्यान में रखकर पढ़ना होता है। यही है वैज्ञानिक विधि, और हम डिटेल्स में आपके सामने इसको रखते हैं।
अभी कुछ उदाहरण बताऊँ जैसे मैं समझने के लिए आपके, तो आप जब हड़प्पा सभ्यता पढ़ेंगे तो आप देखेंगे हड़प्पा सभ्यता की जो सांस्कृतिक स्थिति थी, जो आर्थिक स्थिति थी, आज भी बहुत कुछ स्थिति वैसे ही है। सांस्कृतिक स्थिति में देखिए हड़प्पा सभ्यता में लोग शिव की पूजा करते थे, पेड़ पौधों की पूजा करते थे, नदियों की पूजा करते थे, पशुओं की पूजा करते थे। आज भी वर्तमान समय में हिंदू धर्म में और देखिएगा सब उसी चीज़ को फॉलो करते हैं। आर्थिक स्थिति आप देखें हड़प्पा सभ्यता में भी लोग किस तरह से खेती करते थे, क्या-क्या उगाते थे, जैसे में मटर हो गया, गेहूं हो गया, चावल हो गया। आज भी मानव सभ्यता में आप देखेंगे कि लोग वही उगाते हैं। तो ये सब जो निरंतरता है, परिवर्तन है, उन सब स्थितियों को ध्यान में रखकर जब आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको history बहुत ही आसान लगने लगती है। राजनीतिक स्थिति में दोस्तों क्या-क्या पढ़ना पड़ता है। सबसे पहले किसी राज्य विशेष या सभ्यता जो भी आप पढ़ रहे हैं कालखंड का, तो वहाँ पर उसका भौगोलिक प्रसार जरूर देख लीजिए। भौगोलिक प्रसार कहाँ तक है, जैसे सिंधु सभ्यता के बारे में पढ़िए या कुषाणों के बारे में पढ़िए या फिर आप महाजनपद के बारे में पढ़िए, तो उनका भौगोलिक प्रसार आपको जानना पड़ेगा। ये है आपका राजनीतिक स्थिति पढ़ने के लिए, ठीक है। दूसरा, उस राज्य विशेष की राजधानी क्या थी, इसको ध्यान में रखिए। उसके बाद राजनीतिक स्थिति में क्या आप पढ़ेंगे, वहाँ का प्रशासन कैसा था। वैदिक सभ्यता में भी प्रशासन पढ़ना है, मौर्य में भी पढ़ना है, मौर्योत्तर में भी पढ़ना है, और आप देखेंगे कि अंग्रेजों के समय भी प्रशासन पढ़ना है। क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं, क्या क्या कंटिन्यूटी है, सबको हमको बस अपने मन में सोचने लगेंगे, अपने मन से उसको ध्यान में देखेंगे तो हमें सब आप देखेंगे कि रिवाइज होने लगता है मन में ही, ठीक है। प्रशासन को देखते हैं, पर प्रशासन में क्या क्या है, नौकरशाही की स्थिति क्या है, ठीक है, नौकरशाही। दूसरा दोस्तों सबसे बड़ी बात है वहाँ का नगर प्रशासन कैसा है, ठीक है, नगर, नगर प्रशासन कैसा है, गांव का प्रशासन कैसा है, ठीक है, वहाँ की सैन्य स्थिति कैसी है, न्याय व्यवस्था कैसी है, ठीक है, यही सब हम लोग राजनीतिक स्थिति में पढ़ते हैं। किसी भी समय की राजनीतिक स्थिति पढ़ने के बाद वहाँ की आर्थिक स्थिति ज़रूर आप ध्यान में रखिए, ठीक है। आर्थिक स्थिति में क्या क्या पढ़ते हैं, सबसे बड़ी बात है वहाँ का कृषि, वहाँ की सिंचाई कैसी थी, ओके। फिर आप क्या ध्यान में देंगे, वहाँ का व्यापार कैसा था, वाणिज्य कैसा था, ठीक है। व्यापार वाणिज्य क्षेत्रीय था कि व्यापक स्तर पे था, राष्ट्रीय स्तर पे था, ट्रेड होता था क्षेत्रीय स्तर पर ट्रेड होता था कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ट्रेड होता था, इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखना होता है history पढ़ते वक्त आर्थिक स्थिति में, ठीक है। वहाँ का शिल्प कैसा था, ठीक है, उद्योग कैसा था, श्रेणी व्यवस्था थी कि नहीं थी, श्रेणी व्यवस्था कैसे डेवलप हुई, ये सब आपको ध्यान में रखना है। वहाँ की मनी सिस्टम, मुद्रा व्यवस्था कैसी थी, ठीक है, वहाँ का नगरीकरण कैसा था, ये सब स्थिति आप आर्थिक में पढ़ते हैं, ठीक है। ट्रेड होता था तो कैसे होता था, वो लोग किस रूट से करते थे, ये सब आप पढ़ेंगे। तो आप देखेंगे हर कालखंड में आर्थिक स्थिति में परिवर्तन होता है, कुछ न कुछ निरंतरता भी रहती है। अब इतिहास का नेक्स्ट जो सबसे मेजर टॉपिक आता है, उसकी सामाजिक स्थिति को अच्छे से पढ़ लीजिए। सामाजिक स्थिति में आप जानते हैं महिलाओं की स्थिति सबसे इम्पोर्टेंट हो जाती है, ठीक है। महिलाओं की स्थिति अच्छे से पढ़िए, वहाँ की वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था कैसी है, इसके बारे में पढ़िए, ठीक है। इन सब के बारे में और अछूत, अछूतों की क्या स्थिति थी, कैसे व्यवहार किया जाता था, वर्ण व्यवस्था कितनी कठोर थी, कितनी लचीली थी, कैसे कैसे वर्ण व्यवस्था आगे जाके कितनी कठोर हो जाती, जाति व्यवस्था कैसी कठोर हो जाती, अछूतों का उत्पन्न कैसा हुआ, उत्पन्न कैसे हुए अछूत, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर आप वहाँ की सामाजिक स्थिति का वर्णन करते हैं। अमीरी गरीबी का कितना अंतर था, समाज का निचला तबका क्या करता था, अपर वर्ग के लोग जो थे वो क्या करते थे, ये सब सामाजिक स्थिति में आप पढ़ते हैं। सांस्कृतिक स्थिति बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। सांस्कृतिक स्थिति में आप क्या क्या पढ़ते हैं, धर्म पढ़ते हैं, दर्शन पढ़ते हैं, ठीक है। किसी काल विशेष का या किसी कोई राजा कौन सा धर्म का था, ठीक है, किस धर्म को प्रश्रय देता था। दूसरी स्थिति वहाँ की भाषा साहित्य को आप पढ़ते हैं सांस्कृतिक स्थिति में, है कि नहीं। और वहाँ का कला को देख लीजिए, ठीक है, उसी तरह नृत्य को देख लीजिए, संगीत को देख लीजिए, ओके। तो इन सब पॉइंट को ध्यान में रखकर पढ़ेंगे सिर्फ। और भी देखिए, जैसे धर्म दर्शन की बात करें तो आप वहाँ पर ध्यान दीजिए कि बहुदेववाद है कि एकेश्वरवाद है। आप अगर वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे बहुदेववादी सभ्यता थी। उसी तरह से आपका हड़प्पा सभ्यता बहुदेववादी सभ्यता थी। लेकिन जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं, समय आगे बढ़ता है, तो बहुवाद, बहुदेववाद से हम लोग एकेश्वरवाद तक आते हैं। और भगवान बुद्ध के बाद या बुद्ध के समय से ही आप देखेंगे नास्तिक दर्शन का भी बहुत तेज़ी से विकास होता है, ठीक है। फिर वहाँ पे आप मूर्ति पूजा, मंदिर पूजा, यज्ञ, बलि, तंत्र, ये सब भी देख सकते हैं, ठीक है। कला में आप स्थापत्य कला पर स्थापत्य देख लीजिए वहाँ की किस तरह स्थापत्य होता था, ठीक है। वहाँ की मूर्ति कला कैसी थी, चित्रकला कैसी थी, चित्रकला, और उसके बाद आपका नृत्य संगीत है। दोस्तों ये सब मोटा मोटा पॉइंट था और इतिहास को पढ़ते वक्त इन्हीं चारों पॉइंट में, मेजर पॉइंट में आप डिवाइड करेंगे और फिर उन सब की स्टडी करेंगे, ठीक है। इतना होने के बाद आप देखिए जो भी परिवर्तन हो रहा है प्रत्येक समय में उसको ध्यान में रखेंगे, प्लस निरंतरता को, ठीक है। निरंतरता और परिवर्तन को ध्यान में रखेंगे। और दूसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, यहाँ पर तथ्य प्लस जो कॉन्सेप्ट होता है, इसको आप हिंदी में बोलते हैं अवधारणा, कॉन्सेप्ट, ठीक है, मैं लिख देता हूँ कॉन्सेप्ट, उनको जोड़ करके पूरा पढ़ना, अलग-अलग नहीं, ठीक है। कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग आपको समझ विकसित करनी होगी और उसी के आधार पर आप देखेंगे तथ्य भी याद हो जाते हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट को बहुत ही डीपली आपको समझना होगा। दूसरा और जो सबसे इम्पोर्टेंट है, आपको बहुत ज़्यादा किताबों को नहीं पढ़ना पड़ेगा। आप किसी एक ancient history पढ़ रहे हैं तो कोई एक बहुत अच्छी बुक रखिए, मिडिवल के लिए कोई एक ही बुक रखिए, मॉडर्न के लिए एक बुक रखिए, ठीक है। और बुक की लिस्ट मैं आपको बता देता हूँ। मॉडर्न के लिए आप राजीव अहीर की ले सकते हैं और मिडिवल के लिए और एंशिएंट के लिए आप एन सी ई आर टी की बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो एक बुक का डीप अंडरस्टैंडिंग डेवलप करिए और मेरी वीडियो देखते रहिए और मैं आपको डिटेल्स में history पढ़ाने की कोशिश करूंगा जो आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा काम आएगा, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं कहना चाहता हूँ, एमसीक्यू प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। एमसीक्यू जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, आप history में ज़रूर सॉल्व करते रहिए। जितना भी मार्केट में क्वेश्चंस पेपर आते हैं या फिर घटना चक्र के जो बुक्स हैं उनका एमसीक्यू सॉल्व करिए। वो 20 साल का जो 20 वर्ष का पीसीएस ias का सॉल्व उसमें क्वेश्चंस हैं वो ले लीजिए और प्रैक्टिस करते रहिए। इस रूप में आप देखेंगे कि आपका history चाहे वो पीटी हो प्लस मेंस हो, दोनों बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो एक छोटी सी रणनीति थी, अ, मैं मुझे, अ, जहाँ तक पता था मैंने आपसे डिस्कस किया। और इसके विषय में आपको भी जो अगर कोई, अ, अच्छी रणनीति पता हो तो ज़रूर मुझसे शेयर करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अपनी history को डिटेल्स में शुरू करेंगे, किस तरह से history का अध्ययन किया जाता है, history के अध्ययन के स्रोत क्या हैं, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ओके, ठीक है, धन्यवाद।